सूप्रभाद बच्चों मैं गायत्रे मिस आज आप लोगों को हिंदी में लिंग बदले पढ़ाने जा रही हूँ बच्चों हम लोग किस तरह से लिंग बदलेंगे ये मैं आपको बताऊंगे उससे पहले मैं आपको बतलाऊंगे कि लिंग किसे कहते हैं यहाँ देखिए बच्चों, पुरुष या इस्त्री जाती का ज्यान कराने वाले शब्दों के रूप को लिंग कहते हैं. पुरुष या इस्त्री जाती का ज्यान कराने वाले शब्दों के रूप को लिंग कहते हैं. उदारन के लिए जैसे राजा से पुरुष जाती का ज्यान होता है, रानी से इस्त्री जाती का ज्यान होता है, चुहा पुरुष जाती का ज्यान होता है, चुहिया इस्त्री जाती का ज्यान होता है, नाना पुरुष जाती का ज्यान होता है, नानी इस्त्री जाती का ज्यान ह होता है अब आगे देखिए बच्चों क्या है लिंग दो प्रकार के होते हैं पुलिंग और इस्तलिंग बच्चों लिंग कितने प्रकार के होते हैं दो प्रकार की होते हैं, पुलिंग और इस्त्रलिंग, अब यहां देखिए बच्चो, पुलिंग शब्द पुरुष जाती का ज्यान कराते हैं, पुलिंग शब्द से पुरुष जाती का ज्यान होता है, जैसे राजा, राजा से पुरुष जाती का ज्यान हो रहा है, दादा, डादा से पुरुष जाती का ज्यान हो रहा है भाई इसे पुरुष जाती का ज्यान हो रहा है नाना इसे पुरुष जाती का ज्यान हो रहा है अब आगे देखे बच्चो क्या है इस्तिलिंग शब्द इस्त्री जाती का ज्यान कराते है स्त्रिजाती का ग्यान का पता चलता है जैसे उदारन के तौर पर आप देख सकते हैं नानी नानी से इस्त्रिजाती का ग्यान होता है दादी दादी से इस्त्रिजाती का ग्यान होता है बहन बहन से इस्त्रिजाती का ग्यान होता है चुहिया, चुहिया पुलिंग शब्द है, तो इसका इसली क्या होगा, चुहिया, चुहिया से इस्त्री जाती का ज्यान होता है, तो बच्चो इसली शब्द इस्त्री जाती का ज्यान कराते हैं, और पुलिंग शब्द पुरुष जाती का ज्यान कराते हैं, अब आगे देख अब मैं आपको पहले पुलिंग पढ़ाती हूं, पुलिंग, पुरुष जाती का ज्यान कराने वाले शब्द, पुलिंग कहलाते हैं, जैसे लड़का, गुड़ा, राजा, चुहा, बैल, आगी जिस शब्द से पुरुष जाती का ज्यान होता है बच्चों, उसे हम लोग पुलिंग कहते हैं, जैसे दादा, नाना, मामा, चाचा, लड़का, गुड़ा, राजा, चुहा, बैल, अब मैं आगे आपको पढ़ाने जा रही हूं, इस्त्रिंग, इस्त्रिंग किसे कहते हैं, इ जैसे लड़की, गुड़िया, राणी, चुहिया, गाय, आदि, बच्चों, इस्त्रिंग जाती का ज्यान कराने मले शब्द को क्या करते हैं, इस्त्रिंग, जैसे बोर्नी, लड़की, बहन, डादी, नानी, राणी, चुहिया, गुड़िया, अब यहां देखिए, यहां पी है पुलिंग और इस्त्रिंग, यहां पे क्या है, चाचा, पुलिंग शब्द है तो इस्त्रिंग क्या होगा, चाची, मामा पुलिंग शब्द है तो इस्त्रिंग क्या होगा, मामी, अब यहां देखिए बच्चों, यहां है पुलिंग और यहां है इस्तिलिंग बच्चों अब मैं आपको यहां पढ़ाने जा रहे हूं कि अगर पुलिंग शब्द दिये हैं तो आप इस्तिलिंग कैसे बनाईएगा अगर इस्तिलिंग शब्द दिये हुए तो फिर आपको पुलिंग बनाना होगा यहां फिर आपके देखिए क्या ह पमे छोटी की मात्रा पी तम्या की मात्रा ता पिता पिता का पिता क्या है पुलिंग शब्द है तो इसका इस्तिलिंग क्या होगा ममया की मात्रा मा तो मया की मात्रा ता माता पिता का पुलिंग शब्द पिता एक पुलिंग शब्द है बच्चो तो इसका इसलिंग क्या होगा माता अब आगे देखे क्या है भमया की मात्रा भा बड़ी इ भाई भाई एक पुलिंग शब्द है तो फिर यहाँ पे देखें क्या है बहन भाई पुलिंग है तो भाई का स्टिलिंग क्या होगा बहन अब यहाँ देखें बच्चो लढ़ कौमियाग की माक्रा का लड़का लड़का एक पुलिंग शर्थ है इसका इसलिए कैसे बनाएंगे हम लोग लड़का का sling क्या होगा लड़की लड़का एक pulling शर्ब दे तो इसका क्या होगा sling लड़की अब यहां देखें बच्चों क्या है मामे ओक की मात्रा मो, र, मोर मोर से पुरुश जाती का बोध होता है यहां मोर pulling है मोर का इस्तिलिंग क्या होगा बच्चो मोमे ओ की मात्रा मो, र, नमे बड़ी की मात्रा नी, मोरनी मोरनी से इस्तिलिजाती का बूध होता है मोर का इस्तिलिंग क्या होगा? मोरनी अब यहाँ देखें बच्चो क्या है बह में एक की मात्रा, ट में आख की मात्रा, ट बेटा, बेटा से पुरुष जाती का बोध होता है तो यहाँ पुलिंग है, बेटा का इस्तिलिंग क्या बनाएंगे? बो में एक की मात्रा बे टा में बड़ी की मात्रा टी बेटी बेटा का इस्तिलिंग क्या होगा बच्छो बेटी यहां देखिए न में आ की मात्रा न न में आ की मात्रा न न न से पुरुष जाती का बोध होता है तो यह part पुलिंग शब्द है तो इसका स्विंग क्या बनेगा नानी, नाना, नानी, अब यहां देखे बच्चो क्या है, दम्या की मात्रा द, दम्या की मात्रा द, दादा, दादा से आप देख सकते हैं यहां पर, पुलिंग शब्द का बूध हो रहा है, और दादा का स्विंग क्या होगा बच्चो दम्या की मात्रा दा दम्या की मात्रा दी दादी दादा से पुरुष जाती का बूद होता है इसलिए यहां पुलिंग है और दादी से इसलिए जाती का बूद होता है इसलिए इसलिंग है तो दादा का सब्द क्या होगा दादी यहां देखे चौम्या की मात् लोग इस लिंग बनाएंगे लिंग बदलेंगे तो चुहा का इस लिंग क्या होगा लिहां दीजिए यहां पर चुहा का इस लिंग क्या होगा चुहा अब यहां पर देखें बचो क्या है तालब विशों में एक के मात्रा र शेर शेर एक से पुरुष जाती का बोध होता है तो यहां पुलिंग शब्द है अब शेर का इस लिंग क्या से बनाएंगे हम लोग शेर नहीं शेर का इस लिंग होगा तालब विशों में एक के मात्रा र न में बड़ी के मात्रा नी सेर नी सेर नी से इस लिंग क्या होगा बच्चो सेर नी अब यहां देखें क्या है चम में चुटी के मात्रा अड़ा में आ के मात्रा चीडा चीडा से पुरुष जाती का बोध हो रहा है इस लिए यह पुलि चिड़ियां चिड़ा का स्थिलिंग क्या होगा बच्चो चिड़ियां अब यहां देखिए यहां पर क्या है नामे आउक की मात्रा नौ कर नौ कर नौकर से पुरूष जाती का बूद होता है इसलिए यहां पुलिंग है अब इसका हम लोग इस्तिलिंग बनाएंगे क्या होगा नौ कर रमया की मात्रा नौ मे बड़ी की मात्रा नी ौकरा नी नौकरानी शब्द से बच्चो इसले इसले जाती का बोद हो रहा है इसले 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 इ रानी से स्त्रिजाती का बोध होता है इसलिए यह स्त्रिंग है तो राजा का स्त्रिंग क्या होगा रानी बच्चों आप लोग इसी तरह घर पे पढ़ेंगे धन्यवाद आप लोग घर पे अच्छे से लिंग बढ़ेंगे धन्यवाद बच्चों